अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा और बेल आइकन को प्रेस करना भी नहीं भूलिएगा ताकि आपको मेरी आने वाली तमाम वीडियोस के बारे में नोटिफिकेशंस मिलते रहें। आज एक बड़ी खुशखबरी है मेरे पास आपके लिए। गेस कीजिए क्या हो सकती है वो खुशखबरी? यकीनन ये खुशखबरी उन लोगों के लिए है जो मैच बहुत शौक़ से देखते हैं। मुझे तो मैच देखने में कोई इतना ख़ास इंटरेस्ट नहीं है, लेकिन हाँ मेरे घर में काफ़ी ऐसे लोग हैं कि जब मैच स्टार्ट होता है तो वो पहले से ही प्रॉपर तैयारी करके हर चीज़ अपने पास रख के प्रॉपर सारा कुछ तो बड़े इंटरेस्ट के साथ देखते हैं और इंतज़ार करते हैं बाकायदा कि मैचेस जो हैं वो कब से स्टार्ट होंगे। तो जी हाँ, बड़ी खबर ये है कि 19 सितंबर से ipl शुरू हो सकता है 2020। ipl और टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2020 रद्द होने के बाद ipl 2020 का इनकाद तकरीबन तय हो गया है, लेकिन सवाल ये है कि आखिर दुनिया की सबसे बड़ी cricket लीग कब से शुरू होगी और इस सवाल का जवाब भी जल्द सामने आ जाएगा। लेकिन इस दरमियान खबर आ रही है कि ipl 2020 की शुरुआत 19 से शुरू हो सकती है। ये तो बहुत ही एक अच्छी खबर है भाई। पहले ऐसा माना जा रहा था कि टूर्नामेंट 26 सितंबर से शुरू हो सकती है, लेकिन ये टूर्नामेंट एक हफ़्ते से पहले शुरुआत की जा सकती है इनकी भाई। और ये मैचेस जो हैं कितने बजे शुरू होंगे, ipl match जो हैं इनकी टाइमिंग्स क्या होंगी। टाइम्स ऑफ इंडिया में छपी रिपोर्ट के मुताबिक इंडियन प्रीमियर लीग 2020 के मैच जो हैं वो शाम सात बजकर तीस बजे शुरू किए जा सकते हैं। हिंदुस्तान में ये मैच आठ बजे शुरू होते हैं और सात बजकर तीस मिनट पर जो है वो टॉस होता है। लेकिन इस मर्तबा ipl 2020 यूएई जो है हो सकता है इस वजह से जो है मैच के वक्त में तब्दीली भी हो सकती है। अच्छा भाई, आपको ये भी बता दें कि चेयरमैन जो ब्रजेश पटेल हैं, इन्होंने पीर को एक इंटरव्यू में कहा था कि इस मर्तबा जो मैच है ipl के 2020 जो है ये हिंदुस्तान के बाहर जो है यूएई में मुनक्किद किए जाएंगे। हिंदुस्तान में मुसलसल फैल रहे कोरोना वायरस की वजह से ये फ़ैसला जो है वो किया गया है। हिंदुस्तान में इस वक्त कोरोना जो है उसकी सूरत हाल बहुत ही बुरी है, क्योंकि वहाँ पे जाहिल अवाम है बस, और कोई परहेज़ नहीं, कोई एहतियात नहीं है। इसीलिए ऐसे मुल्कों में जो है इनकी हालत जो है वो इतनी जल्दी नहीं सुधर सकती, जबकि बाहर के मुल्कों ने इस पर बहुत जल्दी कंट्रोल किया है बनिस्बत पाकिस्तान, हिंदुस्तान और इस तरह के जो गरीब ममालिक हैं इनकी निस्बत, इसीलिए वहाँ पर कंट्रोल भी हो गया कोरोना। लेकिन यहाँ पे स्टिल अभी तक बहुत बुरी सूरत हाल है। और पटेल जो हैं, ब्रजेश पटेल, इन्होंने बताया है कि अगले हफ्ते इस मसले पर ipl जो है काउंसिल की जो है मीटिंग भी होने वाली है और इसमें जो हम टूर्नामेंट की तारीख, शेड्यूल और दूसरी तमाम बातों पर जो है फ़ैसले वो किए जा सकते हैं। और जो ब्रजेश पटेल हैं इन्होंने बताया है कि हुकूमत हिंद जो है इससे मंजूरी के बाद ipl match जो है उसका शेड्यूल जो है वो तैयार किया जाएगा।
तो चलें आपको एक और चीज़ भी बता दूं कि जब से ये ख़बरें आ रही थीं कि यूएई में जो है मैच जो है ट्वेंटी ट्वेंटी हो सकता है, तब से वहाँ के cricket एसोसिएशन जो है वो ख़ुद को तैयार करना शुरू हो गई थी, यानी कि उनको अंदाज़ा हो गया था कि ये मैचेस जो हैं दुबई में हो सकते हैं। तब से वहाँ पे cricket एसोसिएशन ने ख़ुद को जो तैयार कर रखा हुआ है और दुबई स्पोर्ट्स सिटी जो है, हेड ऑफ़ क्रिकेटर जो हैं सलमान हनीफ ने कहा था कि दुबई स्पोर्ट्स सिटी में जिसमें दुबई इंटरनेशनल स्टेडियम और आईसीसी अकेडमी जो है मैचों के लिए तैयार है। बता दें कि दुबई इंटरनेशनल स्टेडियम में नौ पिच बनी हुई हैं। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा, साथ में बेल आइकन को प्रेस करना भी नहीं भूलिएगा ताकि आपको मेरी आने वाली तमाम वीडियोस के बारे में नोटिफिकेशंस मिलते रहें। शुक्रिया।